हेलो एवरीवन, कैसे हैं सभी दोस्तों। पिछली वीडियो में मैंने आपको छोटी सी एक वीडियो बनाई थी, उसमें बताया था अनाइम डॉट जी एस लाइब्रेरी के बारे में। उसी को हम इन्हांस करके आज ये एनिमेशन बनाएँगे। अनाइम डॉट जी एस की मैं आपको दो वीडियोस करवाऊंगी, दोनों में बताऊंगी कि एनिमेशन कैसे क्रिएट करते हैं। तो एनिमेशन आज की क्या है, रिफ्रेश करेंगे तो ये है हमारी एनिमेशन। इवन इसको आप क्लिक करेंगे, ये देखो क्लिक करने पे बहुत ही प्यारा ऑप्शन आता है। ये देखो आप इसको अपनी पूरी वेबसाइट पे लगा सकते हैं। कोई भी पर्सन आएगा आपकी वेबसाइट पे, जब भी वो कहीं भी क्लिक करेगा तो ये एनिमेशन परफॉर्म होगी। बटन क्लिक करेंगे तब भी ये एनिमेशन परफॉर्म होगी। इसको आप और भी ज्यादा बड़ा कर सकते हैं, जरूरी नहीं इतने पार्टिकल्स लगानी है, आप इसको सात सौ या पाँच सौ कर दो, बस यहाँ वैल्यू चेंज करनी है। रिफ्रेश करो, अब इसकी वैल्यू सात सौ हो जाएगी। ये देखो कुछ ऐसा बनेगा। यहाँ पे क्लिक करो, ये देखो क्लिक करने के बाद ये एनिमेशन हट जाएगी, तो जब हम क्लिक करेंगे तभी चलेगी। ये है अनाइम डॉट जे एस के साथ बनाया गया है। इसको हम बनाना स्टार्ट करते हैं। कुछ नहीं करना, बस एच टी एम एल का कोड नहीं है कुछ ज्यादा, javascript का है, उसमें थोड़ा लंबा कोड है। यहाँ पे लिखो कैनवास, हम कैनवास का यूज कर रहे हैं। इसको एक, अ, आईडी या क्लास दे देते हैं। इधर चलते हैं, इसको एक आईडी दे देते हैं। चलिए क्लास सही है, क्लास इज इक्वल टू, इसको हम फायर वर्क बोल सकते हैं, तो मैं यही ऐड कर दूंगी फायर वर्क्स क्लास। इस क्लास को यूज करेंगे हम javascript में। चलिए सबसे पहले स्टार्ट करते हैं window dot human is equal to false. तो ये कोड हम बाद में देखेंगे क्यों लगाया गया है, हमारी विंडो पे लगनी है एनिमेशन, इसको फिलहाल लगा के छोड़ दो। यहाँ पे लिखो एक वेरिएबल, कैनवास को गेट कर लो, कैनवास ई वन रख देते हैं इसका नाम। Document dot get query selector लगाओ, क्वेरी सिलेक्टर क्लास का नाम डॉट फायरवर्क्स कैनवा गेट हो गया। एक वेरिएबल कैनवास ई वन जो वेरिएबल लगाया है डॉट गेट कंटेंट हम इसको बोलेंगे। तो ये मैंने सब कुछ पहले करवाया हुआ है। गेट कॉन्टेक्स्ट टू डी में हमें चाहिए तो टू डी लिखो। ये कुछ एट्रीब्यूट है हमारे कैनवास के। वेरिएबल एक और बनाओ, पॉइंटर एक रहेगा एक्स एक्सिस पे जीरो, दो तरफ ही हमारी स्क्रीन होती है एक्स एंड वाई, तो यहाँ पे लिख दो वाई, वाई को भी जीरो कर दो। एक और वेरिएबल बना लो, टैप इज इक्वल टू, यहाँ पे मैं जैसे मैं लिखूंगी सेम वैसे ही लिखना है आपने code, on touch start then in window और, और ऑपरेटर लगेगा ऐसे, और navigator dot M S max M S max touch point. एक तो एनिमेशन लगनी है ऑन स्टार्ट, यहाँ पे मैं रिफ्रेश कर रही थी तब एनिमेशन हो रही थी, एक जहाँ पे ऐसे क्लिक करने पे तो वो दोनों पे एनिमेशन चलेगी, दोनों में जो भी ऑन होगा, मतलब दोनों में कुछ भी होगा ना, मतलब यहाँ पे विंडो स्क्रीन विंडो लोड हुई तो ये वाली चलेगी, ठीक है। और अगर मैं क्लिक करूँगी देन भी ये परफॉर्म होगी, दोनों में से एक कंडीशन ट्रू होनी चाहिए बस। टर्नरी ऑपरेटर लगाओ, इसमें लिख दो टच स्टार्ट। अब टर्नरी ऑपरेटर काम कैसे करता है मैं बताती हूँ। यहाँ पे लिख दो जो दूसरा है माउस डाउन, ये है हमारी एनिमेशन, इसके साथ परफॉर्म होनी है। और ऑपरेटर का मतलब होता है दोनों में से एक कंडीशन ट्रू होनी चाहिए। ऑन टच स्टार्ट तभी स्टार्ट होगी अगर पेज रिफ्रेश होगा, लोड होगा। अगर ये पहले वाली कंडीशन ट्रू हुई देन क्या होगा, ये वाला चलेगा। अगर दूसरे वाली हुई नहीं तो ये वाला चलेगा। ये है हमारा टच स्टार्ट, मतलब यहाँ पे टच स्टार्ट करूँगी, एक है हमारा माउस डाउन, एक टच स्टार्ट है। टच स्टार्ट मैं यहाँ से कर दूँगी रिफ्रेश, माउस के साथ मतलब हम क्लिक कर देंगे। तो टर्नरी ऑपरेटर लगाया है, अगर पहली कंडीशन ट्रू हुई ये वाला कोड चल पड़ेगा, नहीं तो ये चलेगा। अब यहाँ पे लगाओ कलर, कलर्स, सारे कलर्स लिख दो जो जो भी आप चाहते हैं। कोड ही लगा देती हूँ मैं, F F one four six one, एक ये हो गया, कॉमा वन एट। कौन से कलर के आपको वो सर्कल चाहिए छोटे छोटे, यहाँ पे और लगा देते हैं F five A eight seven then F F, एक ये कलर हो गया। एक और लगा दो, एक और लगा देते हैं चलिए, hash F B F three then eight C, ये हो गए हमारे कलर्स। आप अपनी मर्जी से और ज्यादा लगा सकते हैं। एक फंक्शन बना लो, सबसे पहले एक फंक्शन का नाम रख देते हैं canvas, set canvas size. Canvas हमने सेट करना है, कितना बड़ा कैनवास चाहिए। कैनवास ई वन हमने जो वेरिएबल बनाया था उसकी विड्थ बता दो इसको। कैसे क्रिएट है कैनवा करते हैं, ये मैंने बहुत सारी वीडियो में बताया हुआ है। ऐसे हम करते हैं, मल्टीप्लाई टू के साथ कर दो, जो भी इसकी ओरिजिनल विड्थ होगी उससे दो गुना ज्यादा। हाइट, हाइट भी मल्टीप्लाई कर दो टू के साथ।
हाइट विड्थ मेंशन हो गई। Canvas E one dot style dot width is equal to window dot inner width जो भी हमने विड्थ लगाया हुआ है उसको पिक्सल में बोल दो कि इसको पिक्सल में चाहिए हमें। यहाँ पे लिख दो हाइट, ये क्या आ गया, स्टाइल आना है, इधर भी स्टाइल, हम उसको सी एस एस में हाइट विड्थ बोल रहे हैं। यहाँ पे लिख दो हाइट भी हमें पिक्सल में चाहिए। Then canvas E one dot get context two D में चाहिए, डॉट स्केल कर दो टू टू, इसका मतलब होता है एक्स एक्सिस से दो गुना, यहाँ पे वाई एक्सिस से दो गुना। जो भी हमारे पास हमने कैनवा बनाया है उसको दो गुना उसका साइज इंक्रीज कर दो। जरूरी नहीं लगाना है, फिर भी ये सही लगेगी इसके साथ एनिमेशन। सबसे पहले हम क्रिएट कर लेते हैं, पार्टिकल्स क्रिएट कर लें, एक फंक्शन बना लो। अभी हमें कुछ भी नजर नहीं आना, जैसे जैसे हम कोडिंग करते जाएँगे तब यहाँ पे छोटे छोटे पार्टिकल्स बनते जाएँगे। इसका नाम मैं रख देती हूँ पार्टिकल। दो पैरामीटर पास कर दो, एक्स एस एक्स एंड वाई पे बनानी है। एक वेरिएबल बना लो, p is equal to, इसको ब्लैंक छोड़ दो, इसके अंदर पार्टिकल्स आ जाएँगे सारे। P dot x is equal to x, जो भी एक्स में वैल्यू है पी डॉट एक्स में चली जाए। P dot y is equal to y. P dot colour क्या रहेगा, जो हमने कलर्स वाला वेरिएबल बनाया है उसमें लिखो अनाइम डॉट रैंडम। अनाइम के साथ रैंडमली कलर पिक कर लेगा जितने हमने मेंशन किए हैं। कलर्स डॉट लेंथ फाइंड करेगा, कितने कलर हैं, चार या पाँच, वो माइनस कर देगा वन। तो वन माइनस क्यों किया है, तो एक एक कलर पहले आएगा, फिर दूसरा आ जाएगा, फिर तीसरा आ जाएगा, तो इसके लिए हम इसको माइनस वन कर देंगे। पी डॉट रेडियस लिख दो, radius is equal to set, यहाँ पे लिख दो सेट पार्टिकल डायरेक्शन लिख देते हैं। ये एक फंक्शन है, नाम कुछ भी लिख दो, यहाँ पे लिख दो डायरेक्शन इसकी फिलहाल पी, पी में जो वैल्यू होगी वही इसकी डायरेक्शन हो जाएगी। पी डॉट ड्रॉ कर दो इज इक्वल टू फंक्शन, यहाँ पे लिखो ऐसे नहीं आएगा, इसको हटाओ। P dot draw is equal to यहाँ पे लिखो फंक्शन, ऐसे बनना है। अब इसके बीच लिखो C T X dot canvas के है जे एट्रीब्यूट्स, बिगिन पाथ वो बनाना स्टार्ट करेगा कैनवास को, मतलब एरिया हमारा जिधर पार्टिकल्स बनने हैं। C T X dot arc, arc मतलब round circle, P dot X comma P dot Y comma P dot radius देख लेंगे कितना है, zero comma two multiply math dot P I. Pi की वैल्यू अगर ना भी लगाएँ देन भी सही है। इसमें अगर ये वाला टू लिखा हो इसको आप चेंज भी कर दो तब भी कोई प्रॉब्लम नहीं है, फिक्स नहीं है कुछ भी, लेकिन हमें कुछ ना कुछ वैल्यू ऐड करनी पड़ती है। C T X dot fill style, fill style मतलब बैकग्राउंड कलर कौन सा रहेगा, पी डॉट कलर्स, जो हमने वेरिएबल बनाया है कलर ये वाला, इसके अंदर सारे कलर चले जाएँगे, रैंडमली कलर इसके अंदर पिक हो जानी है। वैसे हमारे सारे कलर कलर्स के अंदर है, लेकिन उसको हमने स्टोर कर दिया अपने एक नए वेरिएबल के अंदर कलर में। इसमें रैंडमली पिक आनी है, रैंडमली कलर आनी है। ये क्या हो गया यहाँ पे, इधर प्रॉब्लम है, इधर अपने आप ये आ गया। इधर हमने लगाना था कलर्स डॉट, हमने इसमें कलर पिक करने हैं, क्रिएट करना है और रैंडमली पूरी लाइन फिर से लिखते हैं। जो भी हमारे कलर्स हैं उसको अनाइम लगाओ, अनाइम डॉट रैंडम। अब देखो ये एनिमेशन अपने आप आ गया ना। अनाइम कहीं और क्लिक कर दो, अनाइम डॉट रैंडम जीरो, जो कलर्स है उसकी लेंथ फाइंड कर ले और उसको माइनस वन कर दे। ये है हमारा कोड, तो वो अपने आप आ गया था। साथ साथ में इसको रिफ्रेश करके इंस्पेक्ट कर लो। अब यहाँ पे देखो हमारे पास एरर है, ये वाली गेट कॉन्टेक्स्ट, वो तो कोई बात नहीं क्योंकि अभी तक हमारा कोड कंप्लीट हुआ नहीं। पहले मैं चेक कर लूँ इधर मैंने एक फाइल ऐड की है कि नहीं। ये देखो, ये मैं बताना भूल गई, मैंने पिछली वीडियो में बताया था अनाइम डॉट जे एस को यूज करने से पहले हमें इसका सी डी एन लिंक लगाना पड़ता है, तो इसका सी डी एन लिंक आपको लगाना पड़ेगा, जैसे पिछ-, पिछली वीडियो में हमने लगाया था।
ये रहा इसका सीडीएन लिंक। यहाँ पे मैंने ऑलरेडी जहाँ पे इसको ओपन किया हुआ है। गूगल पे जाके सर्च करो Anime J S C D N, first वाला है, यहाँ पे ही चले जाओ। ये वाला सेंटर वाला स्क्रिप्ट टैग है ना, इसको बस कॉपी पेस्ट कर लो। तो मैंने लगा रखा है ऑलरेडी, आप इसको लगा दो तभी कोड वर्क करेगा। चलिए फिल स्टाइल मतलब उसका बैकग्राउंड कलर वो हो जाएगा जो कलर में वैल्यू आएगी। सी टी एक्स डॉट इसको कर दो फिल, तो ये इसके साथ ना हो जाएगा क्रिएट, रिटर्न कर दो पी को, रिटर्न पी, एरर नहीं कोई आनी चाहिए। यहाँ पे गेट कॉन्टेक्स्ट स्पेलिंग भी चेक कर लेते हैं, Number four C T X canvas, हमारे पास कैनवास गेट नहीं हुआ, मतलब ये फायर वर्क्स वाली क्लास है ना, इसमें कोई प्रॉब्लम है। स्पेलिंग तो सही, अच्छा यहाँ पे मैंने डॉट लगाया हुआ है, फायर वर्क्स के सामने मैंने डॉट लगा रखा है, अब सही है। अब यहाँ पे ना हमने एक वेरिएबल क्रिएट करना है, अभी क्रिएट कर लो, ये जरूरी है। एक वेरिएबल बना लो, इसका नाम रख दो नंबर ऑफ पार्टिकल्स, थर्टी कर दो। तो इसकी वैल्यू हम बाद में चेंज कर देंगे, तीस पार्टिकल्स बनने हैं, ठीक है। तो ये वाला लगाना जरूरी है, तभी हमें यहाँ पे पार्टिकल्स नजर आने हैं। चलिए ये तो हो गया कोड, रिटर्न कर देगा ये पी को। अभी यहाँ पे कुछ भी नजर नहीं आना, जस्ट हमने एक छोटा सा कोड लगाया है। अब यहाँ पे लिखो एक फंक्शन क्रिएट करना है, जो सर्कल्स हैं छोटे छोटे वो क्रिएट करने हैं। एक्स एंड वाई को यूज करके दो यहाँ से पैरामीटर पास कर दो, वेरिएबल बना लो पी एक, इसको छोड़ दो blank, P dot X is equal to X, जैसे सेम हमने पहले बनाया था, P dot Y is equal to Y, P dot colour, colour क्या रहेगा, अब मैं यहाँ पे लगा देती हूँ वाइट कलर, वाइट, चलिए वाइट ही रहने देते हैं, वाइट ब्लैक लगा दी, ये वाला सही है। पी डॉट रेडियस, रेडियस हमने लगाना है जीरो पॉइंट वन, कॉर्नर इसके राउंड हो जाएंगे। पी डॉट अल्फा, is equal to point five, P dot line width, line कितनी चाहिए सिक्स, पी डॉट ड्रॉ, अगर आपने देखे हो स्टार्टिंग में सर्कल्स बनते हुए, फंक्शन ड्रॉ करना है अभी हमने, सी टी एक्स डॉट, यहाँ पे मैं लगा रही हूँ global alpha is equal to P dot alpha. ये है हमारे पास एक कीवर्ड, मान लो कीवर्ड जैसे मैथ का होता है ना, क्योंकि हमने सर्कल्स बनाने हैं तो उसके लिए कैलकुलेशन की जरूरत पड़ेगी, तो मैं यहाँ पे अल्फा यूज कर रही हूँ। C T X dot begin path, वो ड्रॉ करना स्टार्ट कर देगा। सी टी एक्स डॉट आर्क बनाना है, मतलब सर्कल बनाना है। अब यहाँ पे लिख दो P dot X comma P dot Y comma P dot radius, इन सबको मिला के सर्कल बनेगा। जीरो टू मल्टीप्लाई कर दो मैथ डॉट पाई के साथ, इसको कर दो ट्रू। ये है कैनवास में कुछ भी ड्रॉ करने का तरीका। C T X dot line width, line width कितनी रहेगी, पी डॉट जो भी लाइन विड्थ उसमें होगी, पी में जितनी लाइन विड्थ हमने मेंशन की थी उतनी हो जाए। पी डॉट स्ट्रोक लगानी है, स्ट्रोक मतलब stroke style border, P dot colour कोई पिक कर ले उसका बॉर्डर लग जाएगा। C T X dot stroke इसको कॉल कर दो। सी टी एक्स डॉट जो ग्लोबल अल्फा है उसको वन कर दो। इसके साथ हो जाएगा रिटर्न पी। ये हो गया, एरर नहीं हो आनी चाहिए, बस सही है, एरर नहीं है कोई, तो यहाँ पे अपने आप आउटपुट आ जाएगी जब हम इसको पूरा क्रिएट कर देंगे। अब इसके बैकग्राउंड कलर वगैरह भी हो गया मेंशन। पहले ना इसको हम कॉल करके देख लें। लास्ट में आ जाओ, सबसे पहले लगाओ document dot add event listener. कौन सा लगेगा, टैप, हमने ऊपर लगाया था ना टैप वाला, वो इवेंट लिसनर इसमें आ जाएगा। इवेंट लिसनर वही फैच होगा। पहले मैं यहाँ पे फंक्शन लगा देती हूँ पैरामीटर पास करके, यहाँ पे चलते हैं। टैप में इवेंट लिसनर वो कंडीशन के अकॉर्डिंग आएगा, ठीक है। ऑन टच रहेगा, माउस डाउन रहेगा, वो अपने आप फाइंड कर लेगा। तो यहाँ पे वही वाला इवेंट लिसनर आ जाएगा। Window dot human is equal to true, render dot play, ये किधर से आ गया, रेंडर डॉट प्ले ऐसे आना है। एनिमेशन स्टार्ट हो जाए। इधर हमने सारे फंक्शन परफॉर्म करनी है। पहले तो इसको करो रिफ्रेश। ई हमने यहाँ पे डिफाइन नहीं किया, एरर भी नहीं आई कोई, सही है। ये वाला ई हमने लगाया है ना, इसको अभी हमने यूज नहीं किया, इसको कर दो। एक फंक्शन और बना देते हैं। ये दूसरा फंक्शन बनाएंगे तो उसकी कोडिंग लगाएंगे, सही है। यहाँ पे हमने लगाया है ना एक फंक्शन क्रिएट सर्कल का है एक, इधर खत्म होता है। यहाँ पे एक दूसरा फंक्शन बनाओ, इसका नाम मैं रख देती हूँ रेंडर पार्टिकल्स। रेंडर करनी है पार्टिकल। एक यहाँ पे पैरामीटर पास कर दो, अनाइम का कर दो, फॉर लूप लगाओ, variable i is equal to zero, I कहाँ तक चलेगी लूप, अनाइम डॉट यहाँ पे लिखो अनाइम, इधर जब मैं लिखूंगी ना एनी, एक हमारे पास की हम अपना कीवर्ड बनाएंगे या फिर वेरिएबल मान लो एनिमे, एनिमेट हम उसको कर पाए, तो यहाँ पे मैं वेरिएबल बना देती हूँ एनिमेटेबल्स डॉट लेंथ, आई को प्लस प्लस कर दो। ये वाला एक वेरिएबल है, इसको हम डिफाइन करेंगे बाद में, इतने तक इसकी लेंथ चलेगी। जो अनाइम वेरिएबल है डॉट, यहाँ पे इसको कॉपी कर लो, जितने भी इसमें वैल्यू हो, आई को बार बार प्रिंट करता रहेगा, डॉट टारगेट डॉट ड्रॉ, इसके साथ ये हमारे छोटे छोटे सर्कल कर देगा ड्रॉ। अब इसकी बारी है, एक जो हमने वेरिएबल बनाया हुआ है, पहले इसको रिफ्रेश कर दो, कोई एरर नहीं है, बस सही है। जहाँ पे ये वाला जो हमने लगाया हुआ है ना एनिमेटेबल्स, इसका मतलब है कि वो एनिमेटेबल होनी चाहिए, उसको हम एनिमेट कर पाए, मतलब वो मूव होनी चाहिए। जैसे ऐसा नहीं है कि एक जगह पे सर्कल टिके रहे, वो एनिमेशन उसमें कुछ ना कुछ ऐड होनी चाहिए। तो यहाँ पे अभी हमें इसको डिफाइन करने की जरूरत नहीं है। यहाँ पे लिखो अनाइम डॉट आएगा, ये वाले सब मैच करनी चाहिए स्पेलिंग, डॉट एनिमेटेबल्स, सही है, ये फंक्शन हो गया क्रिएट। अब हम अपना बनाएँगे मेन फंक्शन, मतलब अनाइम डॉट जी एस का। यहाँ पे ही बना देते हैं, इसके नीचे फंक्शन बनाओ एक, नाम इसका रख देते हैं एनिमेट पार्टिकल्स, दो पैरामीटर पास कर दो एक्स कॉमा वाई फंक्शन। सबसे पहले एक वेरिएबल बना लो, सर्कल क्रिएट करना है तो सर्कल का बना लो, क्रिएट करके दो हमें सर्कल, इसको बोलो हमें सर्कल क्रिएट करके दो एक्स कॉमा वाई पे, सर्कल क्रिएट कर देगा। एक वेरिएबल बना लो, इसका नाम पार्टिकल्स रख देते हैं, यहाँ पे इसको छोड़ दो ब्लैंक, इसके बीच छोटे छोटे पार्टिकल्स आ जाएँगे। फॉर, फॉर लूप लगेगी क्योंकि मल्टीपल बनाने तो फॉर लूप तो लगेगी ही। यहाँ पे लिख दो आई कहाँ तक चलेगा, आई लेस देन, यहाँ पे लिखो नंबर ऑफ पार्टिकल्स जो हमने ऊपर थर्टी क्रिएट किए थे ना, वहाँ तक ही चलेगा, उसको थर्टी करके देगा क्रिएट। देन यहाँ पे लिखो जो पार्टिकल्स हमने अभी बनाया वेरिएबल डॉट पुश कर दो, इंसर्ट कर दो किसको, क्रिएट, क्या नाम था, create particle x comma Y, इसको चेक कर लो। क्रिएट पार्टिकल्स हमने फंक्शन बनाया है ना, ये सही है। तो इस फंक्शन को हमने कॉल कर दी, सारे कलर वगैरह हाइट विड्थ यहाँ से ही मेंशन कर लेगा वो, वो वाला फंक्शन वर्किंग में आ जाएगा। देन फॉर लूप खत्म। ये वाला वेरिएबल हमने बनाया अनाइम वाली, अब हम कोडिंग लगा रहे हैं अनाइम डॉट जी एस जो हमने पिछली वीडियो में किया था। अनाइम डॉट टाइमलाइन, अब मैं खुद से ही लिख रही हूँ, कॉपी पेस्ट नहीं कर रहे। डॉट ऐड, हम ऐड करेंगे टारगेट्स, सेम ऐसे ही था। टारगेट्स लिखो किस पे अप्लाई करना है, मैंने करना है पार्टिकल्स के, जो पार्टिकल्स हमने क्रिएट किया है वेरिएबल उसके ऊपर अप्लाई कर दो जी एनिमेशन। एक्स, जब एक्स पे, एक्स पे हो तो function P return P dot end P O S, मतलब end position X, X and Y दोनों पे क्रिएट करना है तो ऐसे क्रिएट करते हैं अनाइम डॉट जी एस में, रिटर्न कर दो एंड पोजीशन वाई की, कॉमा, यहाँ पे कॉमा आएगा, कॉमा रेडियस रहेगा जीरो पॉइंट वन, ड्यूरेशन रहेगी, ये सब अनाइम डॉट जी एस के एट्रीब्यूट्स हैं। ड्यूरेशन कितनी रहेगी, अनाइम डॉट रैंडमली, यहाँ पे लिखो 1200, वैल्यू अपनी अकॉर्डिंग लिख दो, कोई भी जरूरी नहीं यही लिखनी है। ड्यूरेशन मैंने बता दी इसको, कॉमा, यहाँ पे ईजिंग ये भी कीवर्ड है। अब यहाँ पे जो मैं लिखूंगी सेम लिखेंगे, इजी आउट एक्सपो। तो ये है एक कीवर्ड अनाइम डॉट जे एस का। अपडेट कर दो, यहाँ पे लिख दो रेंडर पार्टिकल्स, इसको करना है अपडेट। अपडेट मतलब वहां पे हमें रेगुलरली वो शो होते रहे। ये हमारा हो गया एक सिर्फ कोड, सिर्फ एक कोड हुआ है। डॉट ऐड, अब दूसरी एनिमेशन लगाओ। छोटे छोटे की फ्रेम्स आप ऐड कर सकते हैं अनाइम डॉट जे एस में। अब मैं दूसरा की फ्रेम ऐड करूंगी, टारगेट्स दूसरा अप्लाई करना है सर्कल के ऊपर। रेडियस क्या रहेगा, अनाइम डॉट रैंडमली रेडियस, वैल्यू लिख दो कोई भी, ये आ गई। लाइन विड्थ, लाइन विड्थ कितनी रहेगी, जीरो। अल्फा वैल्यू इसकी रहेगी जीरो। ईजिंग, अब पहले हमने इजी आउट लगाया था, अब लीनियर मेथड लगाएंगे। सेम एनिमेशन जैसे लगाते हैं सीएसएस में। लीनियर मेथड होता है इजी इन इजी आउट, या फिर अकेला इजी या इन, ऐसे होते हैं। तो लीनियर मेथड लगा देंगे एनिमेशन का। ड्यूरेशन बता दो, अनाइम डॉट रैंडमली ड्यूरेशन होगी 600 800, मतलब 6 सेकंड 8 सेकंड ऐसे कुछ, कॉमा ये हो गया, यहाँ पे इसको कॉमा लगा दो। सिर्फ एक ही अब अभी हमने ऐड किया है। अब यहाँ पे लिखो दूसरी ड्यूरेशन अनाइम डॉट रैंडम, यहाँ पे कोई वैल्यू लिखो दो अपनी तरफ से, कॉमा ईजिंग। अब यहाँ पे दूसरा मेथड लगा दो, इधर लगा देते हैं इजी आउट वाला ही लगा दो, एक्सपो अपडेट कर दो। किसको करना है अपडेट, रेंडर पार्टिकल्स को, ऑफसेट, ऑफसेट रहेगा जीरो। इसको कर दो रिफ्रेश, कोई एरर नहीं है, बस एरर नहीं आनी चाहिए। अब यहाँ पे आ जाओ, इधर एक वेरिएबल बना लो, Variable render is equal to anime duration infinity रहेगी ड्यूरेशन। अपडेट, अपडेट में क्या होगा, function C T X dot clear करना है रेक्ट को, ये कैनवास का है, जो भी कैनवास ई वन में विड्थ है, कैनवास ई वन में जो हाइट है, दोनों के ऊपर अप्लाई हो जाए कोड, हाइट एंड विड्थ के ऊपर, मतलब पूरे कैनवास के ऊपर। बस एरर नहीं आ रही कोई, ये हो गया। चलिए सबसे ऊपर चलो, ये वाला है ना वेरिएबल, इसको हमने कॉल नहीं किया अभी तक, जहाँ पे लिखो ऐसे कर दो इसको कॉल, सेट कैनवास साइज, सही है, कोई एरर नहीं। और जहाँ पे लगाओ ये वाला हमने रेंडर किया है, रेंडर वाला भी हमने क्रिएट किया ना। अच्छा यहाँ पे देखो स्पेलिंग मिस्टेक, रेंडर आएगा, ये वाला वेरिएबल इसके साथ मैच करेगा तभी वर्क करेगा। यहाँ पे ई वाला आ गया पैरामीटर, यहाँ पे ना एक फंक्शन बनाओ, इसका नाम हम रख देते हैं अपडेट ही रख देते हैं, क्योंकि यहाँ पर ना हमें अभी तक हमने इसको ये नहीं बताया कि जैसे हम पहले करते हैं ना, एक क्लाइंट एक्स क्लाइंट वाई, मतलब हमारी जो पूरी स्क्रीन है वहाँ पे हम इसको बताएँगे कि जिधर भी हमारा माउस जाएगा वहाँ वहाँ पार्टिकल्स आने चाहिए। तो मैं यहाँ पे बना रही हूँ एक अपडेट, अपडेट सी नाम का एक वेरिएबल बना, फंक्शन बना रही हूँ। इसके बीच ई को कर दो पास पैरामीटर, ये वाला अपडेट सी है ना, इसको यहाँ पे बनाओ। कोऑर्डिनेट्स मान लो इसको कोऑर्डिनेट हमने अपडेट करने हैं, फंक्शन ये वाला फंक्शन बनाओ, इसमें ई पास कर दो पैरामीटर, यहाँ पे लिखो पॉइंटर एक्स में वैल्यू आएगी ई डॉट क्लाइंट एक्स, क्योंकि माउस को वो डिटेक्ट ऐसे ही करेगा। ई डॉट टचेस Zero dot client X, इसको कर लो copy paste, pointer Y, E dot client Y और टचेस, यहाँ पे लिख दो क्लाइंट वाई। तो हमारी पूरी screen X axis and Y axis पे के कोऑर्डिनेट पे ही चलती है, तो वो इसके साथ ये डिफाइन कर लेगा कि हमारा माउस किधर जा रहा है। तो वहां वहां जैसे जैसे क्लिक करते जाएंगे तो वहां वहां कुछ ना कुछ परफॉर्म होता ही जाएगा। चलिए ये वाला हो गया, अपडेट वाला भी डन। एक और फंक्शन बनाओ, इधर ही बना देते हैं। इसका नाम रखो, सेट करनी है पार्टिकल्स डायरेक्शन, किधर बननी है पार्टिकल्स वो बताओ। अब यहाँ पे पी पास करो, पी की बारी, अब वेरिएबल बना लो एक, एंगल बता दो, अनाइम डॉट रैंडमली एंगल उठाओ कोई, यहाँ पे लिख दो जीरो तीन सौ साठ एंगल, तीन सौ साठ डिग्री, कॉमा लगाओ, जीरो कॉमा तीन सौ साठ डिग्री तक एंगल रहेगा इसका। मल्टीप्लाई भी कर दो मैथ डॉट पाई के साथ, डिवाइड कर दो हंड्रेड के साथ। एक जे वेरिएबल हो गया, एक हमने एंगल बनाना है, दूसरा बनाओ value is equal to anime dot random, randomly value कोई लिख दो कुछ भी, एक जे हो गई। रेडियस मैं माइनस में लिख रही हूँ, माइनस वन, एक्स एक्सिस से वाई एक्सिस से one, anime dot random zero X axis one Y axis, multiply कर दो वैल्यू के साथ। तो ये इसका रहेगा रेडियस, कितना सर्कल दिखने में कैसा होना चाहिए। Then रिटर्न कर दो X colon P dot X plus कर दो रेडियस को, मल्टीप्लाई कर दो मैथ डॉट कॉज, कॉज में एंगल लिखेंगे, इसको आप चेंज करके देख सकते हैं वैल्यूज को, रिजल्ट में थोड़ा बहुत फर्क आएगा अगर आप ये चीज नहीं लगाते। यहाँ पे लिख दो वाई पी डॉट वाई, यहाँ पे साइन लिख दो, साइन थीटा, इसको कर दो रिफ्रेश। सही है, बस कोई एरर ना आए, आउटपुट तो आ ही जाएगी।
जिधर हमने इवेंट लिसनर लगाया है ये वाला, इधर आओ अभी यहाँ पे, इसके नीचे यहाँ पे एक वेरिएबल बना लो, इसको बोल देते हैं center x is equal to window dot inner width क्या रहेगी, इसको डिवाइड कर दो टू के साथ। सेम वेरिएबल बना लो बाई के लिए, इनर जहाँ पे लिख दो हाइट। ये है हमारी कैनवा की हाइट विड्थ। जो भी इवेंट लिसनर रहेगा ना, इसके अंदर कॉल करो फंक्शन को, जो मेन फंक्शन था हमारा एनिमेट पार्टिकल्स वाला, animate particles pointer x pointer y, इसको कर दो फॉल्स। ये हवा ये वाला हमारा मेन फंक्शन था, एक बार चेक कर लो। एनिमेट पार्टिकल्स वाला हमने किया भी है, ये रहा, सही है। इसको कर दो रिफ्रेश। एरर तो अभी भी कोई नहीं, लेकिन आउटपुट अभी आई नहीं। अब तो हमारा कोड खत्म होने वाला है। कैनवास के बीच हमारी आउटपुट आनी चाहिए। अभी जहाँ पे कोई एरर नहीं है। एक बार इसमें ना हमने कलर डिफाइन किया था, कलर क्या रखा था हमने, ये वाला। पहले तो इसको कलर चेंज करो, ये वाला कलर लिखो, इसको करो रिफ्रेश, क्लिक। अब देखो अब एरर आई, यहाँ पे वो वाला कलर मेंशन करो ताकि नजर आए। तो ये वाला जो कलर है, अभी ये बोल रहे हैं सेट पार्टिकल्स 23 पे स्पेलिंग मिस्टेक है मेरे, मुझे लगता है 23 पे हमने जो ये वाला बनाया हुआ है, अच्छा इसके स्पेलिंग मिस्टेक है। सेट पार्टिकल डायरेक्शन वाला चेक करो, सेट पार्टिकल डायरेक्शन ये रहा, सिलेक्ट नहीं हुआ मतलब स्पेलिंग मिस्टेक है। कॉपी पेस्ट कर दो, रिफ्रेश, क्लिक। अब यहाँ पे हमारी मेन एरर आई है, एक्स अनडिफाइंड है, उसको डिफाइन नहीं किया 65 लाइन पे, एक्स वेरिएबल को डिफाइन नहीं किया, यहाँ पे डिफाइन तो किया है लेकिन एरर कहीं और है। अब देखो प्रॉब्लम है जहाँ पे इधर बोल रहे बोल रहे हैं कि रीडिंग एक्स उसको नहीं मिल रहा, तो एक्स हमने किधर लिखा हुआ है, एंड पॉइंट में, तो एंड पॉइंट को ढूंढो कहाँ पे है, प्रॉब्लम उधर है ना कि वहां पे। एंड पॉइंट, एंड पीओएस मतलब किधर है, इधर किधर फाइंड किया नहीं हम, मतलब यहाँ पे मिल नहीं रहा, इसका मतलब हमने डिफाइन ही नहीं किया। तो क्रिएट पार्टिकल्स के बीच आना है, यहाँ पे एंड पोजीशन हमें डिफाइन करना पड़ेगा। एक्स की वैल्यू तो हमने डिफाइन की नहीं क्योंकि यहाँ पे मैंने गलत लिख दिया। यहाँ पे आएगा पी डॉट रेडियस आएगा अनाइम डॉट रैंडम रेडियस, इसने रैंडमली पिक करना है जे वाला, इतना कोई भी वैल्यू लिख दो अपनी तरफ से रेडियस की। यहाँ पे मेंशन करो and and P dot and P O S मतलब एंड पॉइंट। क्या आएगा इसमें, जो भी सेट पार्टिकल्स डायरेक्शन वाला है ना फंक्शन, उसके बीच जो वैल्यू होगी वो आएगी यहाँ पे। तो ये वाले एंड एंड पोजीशन अभी हमने ऐड की है, इसको करो रिफ्रेश, तो वो देखो आ गए पार्टिकल्स क्लिक करने पे। ठीक है, इतना कोड वर्क कर गया। चलो अब देखो यहाँ पे ना मैं क्लिक कर रही हूँ तो ये देखो एक ही तरफ सब जा रहे हैं। तो इसको हम जिधर हमने डायरेक्शन सेट की है, सेट पार्टिकल डायरेक्शन है ना, इधर कोड जो लगा हुआ है ये है, इसको तो फिलहाल पहले थोड़ा सा चेंज करते हैं। ये वाली ब्रैकेट है इधर बंद करो, क्योंकि ये कोड अलग है, जहाँ तक कोड अलग रहेगा जो इसको कैलकुलेट करके वैल्यू आएगी पूरी वैल्यू को इसके साथ हम मल्टीप्लाई कर देंगे, तो इसीलिए ये वाली एरे ब्रैकेट इधर ही सेट हो जाएगी। अब देखो कितना डिफरेंस है दोनों में। यहाँ पे अगर ब्रैकेट हम इधर बंद कर देते हैं, पूरी जैसे बॉडमास फॉर्मूला होता है ना, सबसे पहले ब्रैकेट ओपन की जाती है, तो यहाँ तक ये ब्रैकेट का कोड अलग रहेगा, पहले ये कैलकुलेट होगा, जो रिजल्ट निकलेगा उसको इस वैल्यू के साथ मल्टीप्लाई कर देंगे, मल्टीप्लाई करेंगे तभी तो ज्यादा बनेंगे ना। तो ये हो गया कैलकुलेशन, क्लिक वाला तो हो गया, अब लोड वाला नहीं हुआ, मतलब पेज रिफ्रेश हो तब यहाँ पर अप्लाई होना चाहिए। इवेंट लिसनर पहले यहाँ पे इसको फॉल्स कर देते हैं, इसको करो रिफ्रेश, नहीं आया। इधर हमने इवेंट लिसनर फाइंड कर लिया। अब देखो मैंने यहाँ पे एक कोड लगा रही हूँ, ऑटो क्लिक हम उसको बोल सकते हैं, मुझे क्लिक करने की जरूरत ही नहीं, ये क्लिक करने पे आ रहा है। अब मैं यहाँ पे कोड लगाऊंगी, इधर ही लास्ट में ही लगा देते हैं, इधर फंक्शन बना लो, एक नाम रख दो ऑटो क्लिक, मैं क्लिक ना करूं अपने आप क्लिक होता ही रहे। इफ विंडो डॉट ह्यूमन। अब देखो ह्यूमन की जरूरत क्यों पड़ी, window dot human return human की काम क्या है, हमारा काम क्या है, क्लिक करना, लेकिन हम हम अपनी इंटरेक्शन कम कर देंगे, क्लिक अपने आप होता रहेगा। तो विंडो डॉट ह्यूमन का काम यहाँ पे आएगा कि अपने आप ये ह्यूमन का काम अपने आप करेगा। जो हमने बनाया है एनिमेट पार्टिकल वाला बनाया है ना, उसको कॉल कर लो, एनिमेट पार्टिकल अपने आप होने लग जाएंगे। Anim dot random center center X, इसकी वैल्यू माइनस कर दो fifty, comma center X plus कर दो fifty, comma anim dot anim dot random center Y कर दो माइनस फिफ्टी, वाई से minus fifty, center Y plus fifty. अपने आप ये एनिमेशन होनी स्टार्ट हो जाएगी। अनाइम ड्यूरेशन ऐसे लगाओ, ड्यूरेशन क्या रहेगी 200, मतलब बहुत ही कम, 200 मतलब मिली सेकेंड में मान लो। यहाँ पे लिख दो फिनिश्ड डॉट देन, अपने आप फिनिश हो जाएगा। ऑटो क्लिक, इसको कर दो कॉल, ये वाला कॉपी करके लास्ट में यहाँ पे कर दो कॉल फंक्शन को, इसको कर दो रिफ्रेश। ये देखो अगर आपने ये 200 आपने वैल्यू चेंज कर दी ना 1000, तो एक सेकंड बाद क्लिक होगा। ये देखो आपकी मर्जी है, 200 बहुत ही कम है, फिर भी ये सही लग रहा है। यहाँ पे पार्टिकल्स की चेंज कर दो, यहाँ पे नंबर ऑफ पार्टिकल्स चेंज कर दो, 300 कर दो, ज्यादा आ जाएंगे। जैसे क्लिक करेंगे तो जे वाला ऑटो क्लिक वाला, वाला फिनिश हो जाएगा। जे वाला मैंने फिनिश लिखा हुआ है ना, ऑटो क्लिक फिनिश्ड, जे वाला ऑटो क्लिक फिनिश्ड हो जाएगा अगर मैं यहाँ पे क्लिक करूंगी। ये देखो अब आपकी मर्जी है कोड को कैसे लगाना है। तो ये अनाइम डॉट जे एस की एक एनिमेशन हो गई कंप्लीट। अब उसके बाद आपकी मर्जी है इसको कलर वगैरह चेंज करना है कि नहीं, ठीक है। यहाँ पे देखो आप इसकी हाइट विड्थ चेंज करना चाहते हैं ना, इधर हमने ये लगाई है विड्थ मल्टीप्लाई 5 कर देते हैं, अगर स्केल कर दो तीन तीन।
तो ये देखो इतनी आ गई। तो यहाँ पे ये इधर आ गया। जैसे जैसे आप वैल्यू चेंज करते जाएँगे ना, इधर मल्टीप्लाई टू नहीं करना, वन कर दो, वन इधर कर दो, टू ही रहने दो, टू। इसको करो रिफ्रेश। जैसे जैसे आप वैल्यू चेंज करते जाएँगे, ये देखो कैनवास की हाइट विड्थ चेंज हो रही है ना, तो आप यहाँ पे जितनी वैल्यू चेंज करते जाएँगे, अभी जो हमने की थी ना, तो आपकी जो आउटपुट है वो चेंज होती जाएगी। यहाँ पे टू लिख देंगे तो और वैल्यू आ जाएगी, जो पहले थी वो आ जाएगी यहाँ पे। तो यहाँ पे हमारे पास आ गया हाइट विड्थ मेंशन कर दी हमने दो गुना, और कलर चेंज करना है ये वाला ही, इधर आप अपनी मर्जी के और कलर ऐड कर दो। यहाँ पे जरूरी नहीं कोड लिखने है, आप रेड ग्रीन येलो कोई भी लिख सकते हैं ऐसे। यहाँ पे आप चेंज करेंगे वैल्यू और कुछ चेंज हो जाएगा। ये वाली जो मैंने वैल्यूज लिखी है ना, इसको आप चेंज करते रहेंगे तो कोई ना कोई नई आउटपुट आती जाएगी। ये देखो आपकी मर्जी है आपने इसको बनाना कैसे है। तो यही था हमारा आज का टॉपिक, मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में।